पूरों मुख्यमंत्री और समाजबादी पार्टी के अध्यक्ष अखिले शादों ने एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि उत्तर प्रदेश में किसी की भी हत्या हो सकती है या तो बदमाश लूट के लिए उसे गोली मार देंगे या फिर पुलिस उसका उत्तर कर देगी असल में आज डाक्टर राम बनोहर लोहिया की जहिंती है इसको लेकर अखिले शादों लखनों में उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पन करने पहुंचे हुए थे तस्वीरें आप देख रहे हैं उसक्ति के इसी मौके पर अखिले शादों ने यह बयान दिया ह यह तीखा प्रहार उत्तर प्रदेश की कानून विवस्था पर उत्तर प्रदेश की सरकार पर उत्तर प्रदेश की पुलीस पर अखिले शादों करें कोई ने कोई हत्या कर देगा उत्तर प्रदेश में किसी की भी हत्या हो सकती है आप सब सुरच्चे तरहें अपनी सुरच्चा स्वें करें उत्तर प्रदेश में हत्या या पुलिस कर देगी या लूट के महाने कोई ने कोई हत्या कर देगा किसी की भी हत्या हो सकती है आप सब सुरच्चे तरहें अपनी सुरच्चा स्वें करें उत्तर प्रदेश में हत्या या पुलिस कर देगी या लूट के महाने कोई ने कोई हत्या कर देगा उत्तर प्रदेश में किसी की भी हत्या हो सकती है आप सब सुरच्चे तरह अपनी सुरच्चा सुएं करें उत्तर प्रदेश में हत्या या पुलिस कर देगी उत्तर प्रदेश की सरकार पर इसके बाद क्या आल चले है वहाँ पर? पक्ष में अखिलेश यादों हैं और भारती जनता पार्टी और योगी आदितिनात की सरकार पर लगातार निशाना साध रहे हैं कभी वो ट्वीटर के माध्यम से कभी बयान के माध्यम से जब जहासी के दोरे पर थे तब भी उन्होंने साब साब प्रेस कॉन्फरेंस करके य और अरोप यहां और यहां यहां बियाया नहीं पुषपंजरी दरपित करने के बाद मालेयाय आरपन करने के बाद वीर्ष आप अखिलेश शादो के इस बयान पर आपकी टिपनी क्या है? एफिलेश बयान पर आपकी ट्रण पर आपकी टिपनी क्या है? को रास नहीं आ रही और इसलिए समाजवादी पार्टी का हमेशा से टिहाज रहा है कि यह हमेशा जो किरिणनल एलिमेंटें उनके साथ खड़े होते हैं और इसका सबसे बड़ा उदारन तो तब था जब आतंकवादी ने के पक्षिन कि क्रिमन एलिमेंट के साथ खड़े होते हैं तो आप उनसे उशक्ता में यह समाजवादी पार्टी के समय में क्या हुआ यह क्विशे है लेकिन अभी चर्चा इस बात किये कि इस वक्या हो रहा है क्या जहासी में पुष्पेंद्र रादों तो घटना को लेकर रख रहे हैं जिस तर आज में रादमी कर रहे हैं जिशी तर पर हर आपको पता है हर एंकाउंटर की मैजिस्टर इंक्वारी हो रही है और उत्रप्रदेश में जो लोग एंकाउंटर पर सवाल उठा रहा है उनको यह बताना चाहता हूं कि अभी तक इनकाउंटर नहीं है जिसको लेके मानवाधिकर आयोग ने या किसी बी मेंसे इंक्वाइरी में पोलिस को दोश्य पाए गया उल्टे पोलिस की सराना की गए तो यह राजी नीती कर रहे हैं पुछ्टेंड रयादों की घटना को लेकर राजी कर सकते इनको अधिकार है ले वेरेश पांडे के पास हमारे सायोगी इस वक्ता लखनाव में हैं उनसे बातचीत करेंगे वेरेश से बातचीत करेंगे लेकिन शमाना खंडेलवाल कॉंग्रेस नेता इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पजूल गई हैं आपकी टिपड़ी क्या अखिले शादा हो देखिए व परशासन की तरफ जो खिलाफत कर रहा है वो एक दम ठीक है कि परशासन यहां इंद रंपुश हो चुका है कोई सुनने को किसी की तयार नहीं है मगर मैं इस वासे बिलकुल चैमत नहीं हूं कि अगर किसी के ओपर आरोप लगाए या वो अपरादी है जबते उसकी सही परशासन को किसी की लूट के मामले में हत्या हो जाएगी और एक बर अपस बयान सुनिये पहले शावाना या पुलिस कोई हत्या कर देगा उत्तर प्रदेश में किसी की भी हत्या हो सकती है आप सब सुरच्चे तरह अपनी सुरच्चा सुएं करें उत्तर प्रदेश में हत्या या पुलिस कर देगी या लूट के महाने कोई ने कोई हत्या कर देगा उत्तर प्रदेश में किसी की भ सब्सक्राइब करें अब आप अपनी टिपपनी करिए हमें यह लगता है कि अधिकार प्रशासन को नहीं है कि वह लूट के मामले में किसी भी को आप उसका गोली मारकर हत्या कर दें हां मिसाल इस बात की है कि इस तरह से जहांची में उसके साथ वा उन्होंने बोला कि वह क्र चिश्की और उसको गोली मार दी गई मैं इस बार सब जरोष करते हूं कि पर शासन को यह अधिकार बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि वह अपने हाथ में कानून ले और इस पर लगाम लगानी चाहिए इसकी पूरी जिम्मेदारी सरकार की है तो आप सरकार को दोशी बांती ह तो तक सरकार को तीफ़ दे देना चाहिए अगर हमें आज अपनी सुरक्षा कुद करनी पड़े तो इस पर पूरे उत्तर पिर देश जिए अगर उत्तर पिर देश की अगर मुकी आए तो उनकी यह मतलब एक पनिवान है और उस पनिवार की रख्षा करना पिता का धर्म हो चाहे वो हिंडू हो चाहे वो मुसल्मानों चाहे अधरकातों अभी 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 बीजेपी के प्रवक्ता कह रहे थे के अकेले श्यादा को ये बात उठाने का अधिकार नहीं है चुकि उनके शासन में तो खुद कानून डिवस्था एकदम आशिये पर थी एक के बाद एक्परेसे बें लूट हो रही है कही हत्या हो रही है पुलिस में ने कुछ है लोगों की बेगुनाओं की हत्या कर रही है बिना पुछ समाल के अपाया ज़र्द नहीं होती उसमें जेरी होती इस सबकी रिस्पांसमिल्टी उसकर प्रवेश सरकार की है और उन्हें उसमें अड़ाना ही जाए नहीं तो मुझे नहीं लगता कि जिम्मेदारी उनके पास होनी चाई है लेकिन तरक ये दिया जा रहा है शहां की लगातार पोलिस इंकाउंटर कर रही है अपराद्यों को जो है वो लगातार ढूडा जा रहा है वाजा तो सरिंडर कर रहे हैं जेल जा हैं या फिर पुलिस उनको पकड़ लेती है तो यह सब पुलिस की कामियाबी है जो अभूद पूर्व है यह तर्क दिया जा रहा है यह तो उनके आकड़े हैं मैं मुझे लगते बेगुना लोगों को मारा जा रहा है जैसे पुछ पेंद्रमान लीडिया अगर वो खनल माफिया आप क्याते हो तो खनल माफियाओं का रोखनी की जिम्मेदारी भी प्रैस कि नहीं कहा यह जा रहा है शबाना बीजेपी की और से की सतर प्रतिशत मामलों में मैंस्ट्रियल इंक्वारी और हुमन राइट्स कमिशन की क्लीन चिट्थ है सिर्फ तीन तीस प्रतिशत मामलों में जहां चल रही है यह तो देखिए ली के आक्रे है ना हमें वो लिस्ट दुजारी करवा दीजिए सारी सारे विपक्ष की जानना चाहता है कि जिन लोगों के इंकाउंटर किये गए वह सही मायने में सही नहीं है ठीक है शमाना वैसे विपक्ष को भी विपक्ष को भी एक अपना एक आंकणा प्रस्तूत करना चाहिए जो प्रमारिक हो और उसके तर्क में दम आ सकता है बहुत धनिवाद आपका शमाना एवीप गंगा पर अपना पक्ष रखने के लिए पनी पार्टी का पक्ष रखने क कि जिसके बारे में आप बता रहे थे पता जी विरेश कि देखे राजनितिक हल्चल जब से पुस्पेंद्र हत्याकांड हुआ फिर कवीरतिवारी का मामला आया उसके बाद से उत्तर प्रदेश में अगर विरोधी दलों की हम बात करें तो वह काफी सक्री हुए हैं चाहें मैं समाजबादी पार्टी के दफ्तर के बाहर खड़ा हूँ और अखिलेश यादो अंदर कारेकरताओं से मिल रहे हैं लोहिया पार्क के बाद से वो यहां आये और कारेकरताओं से मुलाकात कर रहे हैं जो कुछ कारेकरताओं से हमारी बात हुए उनसे ये कहा गया कि अब स संघर्स का वक्त है हमें संघर्स करना है सड़कों पर उतरना होगा अखिलेश यादों ने जिन कारेकरताओं और नेताओं को संदेश दिया उनसे हमारी बात हुई उन्होंने इस बात को कहा कि अखिलेश यादों ने ये संदेश दिया है कि अब हमें संघर्स करना होगा कुल म अगर मुख्यमंत्री की बात करूँ उत्तर प्रदेस के मुख्या की बात करूँ तो उनकी पहली प्राथ मिक्ता कानून बेवस्था को लेकर है और जब भी सवाल खड़े किये जाते हैं वो बेचैन होते हैं और यही इस्तिति है कि कई बार पूरे उत्तर प्रदेस में कानून कर चुके हैं योगी आदितिनाद की सरकार को लेकर लेकिन जिस तरह की घटनाएं हो रही है निश्चित रूप से सरकार के लिए चिंता का विशह है और सवाल काम कर रहा है जो करना चाहिए जो विपक्ष का विरेश 만들 के ऑन्रीट करने का विरोध करने का था हना मांने और विरेश किया हुए लकनों में इस बय twisting के पहले क्छा हुआ सबसे पहले खबरे पानी के लिए ABP गंगा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीज़े फेस्बुक पर लाइक कीज़े फेस्बुक पेज है www.facebook.com ट्वीटर पर भी फॉलो कीज़े हमारा ट्वीटर है twitter.com slash ABP गंगा